हेलो दोस्तों, मैं दिनेश चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं U Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। इस प्लेटफॉर्म पर हम MPPSC 2024 के लिए जो नया सिलेबस निर्धारित किया गया है उसे पढ़ रहे हैं। श्रृंखलाबद्ध तरीके से हम दसवीं यूनिट जो कि मुख्य मुख्य फोकस की यूनिट है उसे पढ़ रहे हैं। आज इसी श्रृंखला में हम भारिया जनजाति पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये जनजाति वाली यूनिट बहुत विशेष होने वाली है क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाएंगे। मध्य प्रदेश के इतिहास में भी इस यूनिट के दो तीन टॉपिक को कवर किया गया है। लगभग एग्जाम में 10, 12, 13 नंबर की यूनिट बनने वाली है। आप इसे ज़्यादा फोकस करें। आइए आज भारिया जनजाति पढ़ते हैं, शुरू करते हैं। हम सिलेबस को अच्छे से याद कर लें, ये बार बार मैं आपसे आ, बोलता हूँ। हमने पिछले कुछ वीडियोस में मध्य प्रदेश की जनजाति का भौगोलिक विस्तार और उनके संवैधानिक प्रावधान पढ़े हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो है वो मध्य प्रदेश की जनजाति और विशेष पिछड़ी जनजातियों पर है और इसी क्रम में हमने एक एक जनजाति पढ़ना शुरू किया है। आज हम सहरिया जनजाति, भारिया जनजाति पर फोकस करेंगे। भारिया जनजाति के बारे में ज़्यादातर जो व्यवस्था है आपके दिमाग में एक जो पिक्चर बनी हुई है वो पातालकोट के भारिया को लेकर है बनी, लेकर बनी हुई है, लेकिन यहाँ तक ही सीमित नहीं है। भारिया एक पिछड़ी जनजाति है, ये याद रखेंगे। हमें ये याद है कि मध्य प्रदेश में तीन पिछड़ी जनजातियां हैं जिसमें भारिया प्रमुख हैं, बेगा, भारिया और सहरिया। इन तीनों को मध्य प्रदेश में पिछड़ी जनजाति के रूप में जाना जाता है या जानी जा, आ, मानी गई है। ये तीनों आपको विशेष रूप से याद रखनी है। आज हम भारिया पर फोकस करने वाले हैं और मूलतः पातालकोट के भारिया और विशेष हैं, लेकिन हमें मूलतः भारिया जनजाति की सभी विशेषताएं, परंपराओं पर ध्यान देना है। आइए शुरू करते हैं। भारिया के कुछ विशेष फोटोज से आप इनकी संस्कृति को समझ सकते हैं। पहले हम इनके बारे में भौगोलिक बातों को समझते हुए फिर इनकी विशेषताओं, परंपराओं, नृत्य त्योहारों पर चलेंगे। भारिया मध्य प्रदेश की एक विशेष जनजाति है और सामान्यतः ये दो जिलों में, छिंदवाड़ा और जबलपुर, इन दो जिलों में विशेष रूप से पाई जाती हैं। इसके आसपास वाले क्षेत्रों में भी इस जनजाति का कुछ मात्रा में मिलेंगी आपको। इस जनजाति को हमें इस रूप में याद रखना है कि ये इसके आसपास के क्षेत्रों में या उन जी, वे जिले जो छिंदवाड़ा और जबलपुर की बॉर्डर को छूते हैं उन सभी जिलों में भी पाए जाते हैं। इनकी जो जनसंख्या है वो लगभग 1.26 प्रतिशत है कुल जनजातीय जनसंख्या की, जो लगभग एक लाख तिरानवे हजार के आसपास बनता है। आप सब लोग जानते हैं कि मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या 7.26 करोड़ है और इस 7.26 करोड़ में डेढ़ करोड़ अर्थात लगभग 20 प्रतिशत इक्कीस प्रतिशत जनसंख्या जनजातीय जनसंख्या के नाम से है। इस जनजातीय जनसंख्या में लगभग टू सिक्स प्रतिशत अर्थात लगभग दो लाख के आसपास, एक लाख तिरानवे हजार के आसपास भारिया जनजाति की जनसंख्या पाई जाती है। और ये जनजाति मूल रूप से इन जिलों या जो सतपुड़ा के क्षेत्र हैं उनमें पाई जाती हैं। इन जिलों में विशेषतः आपको दो प्रमुख जिले याद रखने हैं, जबलपुर और छिंदवाड़ा, क्योंकि यहीं से इन जनजातियों की विशेषताएं हम आ, निकलती हैं। अन्य जिलों में कम मात्रा में पाई जाती है जनजाति, लेकिन फिर भी आपको वो सभी जिले याद रखने हैं जहां ये पाई जाती हैं। कटनी, पन्ना, छिंदवाड़ा, जबलपुर, नरसिंहपुर, शहडोल, अनूपपुर, सतना, डिंडोरी, सिवनी, होशंगाबाद और उमरिया, ये सभी जिले हैं जहां ये जनजाति पाई जाती है। इनकी उत्पत्ति संबंधित कुछ विशेष बातों पर ध्यान देते हैं। भारिया शब्द का जो आम बोलचाल की भाषा में अर्थ निकाला जाता है वो है भार ढोने वाला, लेकिन ये इसका शाब्दिक अर्थ नहीं है। भारिया ढो, भार ढोने वाला केवल एक प्रचलित शब्दावली है। भारिया का शब्द या भारिया शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वो होता है ज्ञान का अभाव। शाब्दिक अर्थ आपको याद रखना है ज्ञान का अभाव, अर्थात ऐसा जन समूह जो मानव सभ्यता के संपर्क में ही नहीं आ पाया और जिसमें समाज से संबंधित ज्ञान का अभाव है, उसे हम भारिया के नाम से जानते हैं या उस जनजाति को भारिया जनजाति के नाम से जाना जाता है। तो इस अर्थ पर फोकस करना है कि भारिया का जो मूल अर्थ है भार ढोने वाला, जो कि किंवदंती या प्रचलित परंपरा के रूप में जाना माना गया है, लेकिन इसका वास्तविक अर्थ होता है ज्ञान का अभाव, अर्थात ऐसा कोई जनसमूह जो सामान्य जीवन के जीवन से पृथक, यहाँ सामान्य जीवन पाया जाता हो, इससे पृथक कहीं जंगलों में या सुदूरवर्ती क्षेत्रों में निवास करता हो, जिसे समाज के संबंध में कोई ज्ञान ना हो, जिसे परंपराओं, जातियों, रीति रिवाजों का कोई ज्ञान ना हो, वही जनसमूह भारिया कहलाता है। भारिया गोंड को अपना बड़ा भाई मानते हैं, आपको विशेष रूप से याद रखना है, एक प्रश्न पूछा जा चुका है, भारिया किस जन समूह को, किस जनजाति को अपना बड़ा भाई मानते हैं? भारिया अपना बड़ा भाई मानते हैं गोंडों को। देखिए, जैसे सहरिया भीलों को अपना बड़ा भाई मानते हैं, ऐसे ही भारिया गोंडों को अपना बड़ा भाई मानते हैं। उत्पत्ति का कोई विशेष प्रमाण नहीं है, लेकिन अनेक किंवदंतियां प्रचलन में हैं। इनकी उत्पत्ति कहाँ हुई इसका भी कोई स्रोत अभी वर्तमान में उपलब्ध नहीं है। इनका मूल निवास स्थान सामान्यतः छिंदवाड़ा और जबलपुर माना जाता है, या छिंदवाड़ा और जबलपुर के मध्य जो जंगली क्षेत्र पाया जाता है उसे माना जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार इनकी कुल जनसंख्या हमें पता है लगभग दो लाख के समान है या दो लाख के आसपास है, एक लाख तिरानवे हजार, और लगभग जनजातीय जनसंख्या का 1.26 प्रतिशत जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये मध्य प्रदेश की सातवीं सबसे बड़ी जनजाति मानी जाती है, सातवीं सबसे बड़ी जनजाति है।
ये जबलपुर छिंदवाड़ा से सर, में सर्वाधिक पाए जाते हैं। कटनी, पन्ना, शहडोल आदि जिलों या आसपास के जिलों में भी कुछ मात्रा में पाए जाते हैं। तीन ऐसे विशेष क्षेत्र हैं जिन पर जनजाति या भारिया जनजाति का फोकस जन, जनजाति के रूप में उन क्षेत्रों की पहचान की गई है। तामिया क्षेत्र जो कि छिंदवाड़ा में है, पातालकोट क्षेत्र जो कि खुद भी छिंदवाड़ा में है, और छिंदवाड़ा के और कुछ जंगली क्षेत्र जहां पर ये जनजाति मूल रूप से पाई जाती है। इनका उद्भव कैसे हुआ इस संबंध में कोई विशेष प्रथा परंपरा तो प्रचलन में नहीं है, लेकिन पुराने साक्ष्यों और किंवदंतियों और अगर महाभारती महाभारत के साक्ष्य को देखा जाए या महाभारत में इस जनजाति का वर्णन देखा जाए तो वहाँ एक शब्द में महाभारत में इनका वर्णन आ, मिलता है। महाभारत की कथा के अनुसार आ, ऐसा माना जाता है कि जब कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध चल रहा था, पांडवों की सेना छोटी थी, कौरवों की सेना बड़ी विशाल थी। पांडवों की सेना में जनसंख्या कम थी और फिर भी बड़े-बड़े महारथियों द्वारा इनकी हत्याएं की जा रही थी। जी धीरे-धीरे सेना की संख्या कम पड़ती जा रही थी। श्री कृष्ण भगवान से जब अर्जुन निवेदन करते हैं कि इस छोटी सी सेना से मैं कैसे इस बड़े युद्ध को लड़ूंगा, तो कृष्ण भगवान उसे ढाढ़स बताते हुए पास में एक भर भर्रू नामक घास, भर्रू नामक घास को तोड़ करके उस तिनके से एक आदमी बनाते हैं और उस क्षेत्र में जितनी भर्रू घास होती है उससे एक एक सैनिक जन्म ले लेता है, जिससे पांडवों की सेना में वृद्धि हो जाती है और इसी से एक जनजातीय समूह या जाति समूह पैदा हुआ। यही भर्रू घास से बनने वाला या पैदा होने वाला जो जन समूह है वो भारिया कहलाता है। ये कथा साक्ष्यपूर्ण नहीं है, लेकिन महाभारत में इसके इस संबंध में उद्भव और वर्णन मिलता है, आपको याद रखना है। जो भारिया जनजाति है वो पातालकोट क्षेत्र में मूल रूप से निवास करती है। पातालकोट के भारिया को जाना जाता है। हम समझ लेते हैं कि पातालकोट क्या है। देखिए, हिंदू दर्शन के अनुसार इस संसार में तीन लोक स्वीकार किए गए हैं, एक पृथ्वी लोक, एक पाताल लोक और एक स्वर्ग लोक। तो पृथ्वी लोक पृथ्वी पर निवास करने वाला लोक है, स्वर्ग लोक पृथ्वी के ऊपर का लोक है और पाताल कोट पृथ्वी के नीचे का लोक है या जमीन के अंदर का जो लोक है उसे पाताल कोट कहा जाता है। तो ये पाताल के रूप में, ये पृथ्वी लोक के रूप में और ये स्वर्ग लोक के रूप में स्वीकार किया गया है, आपको ये याद रखना है। तो पातालकोट, स्वर्गलोक और इन इन आधारों पर पातालकोट शब्द का क्या अर्थ है वो हम समझते हैं। पातालकोट या पाताल शब्द का अर्थ इस आधार पर होता है, ऐसा कोई क्षेत्र जो जमीन के सामान्य स्तर से गहराई पर हो या गहराई में स्थित हो उसे पाताल कहा जाता है। और इसी आधार पर पातालकोट का नाम पातालकोट पड़ा, क्योंकि वो सामान्य जमीन की जो आ, सीमा है उससे गहराई 1200 मीटर की गहराई पर स्थित है।
ये तो एक दार्शनिक विचारधारा हुई। वास्तव में पाताल शब्द, पातालकोट शब्द का अर्थ क्या होता है? पातालकोट शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है पाताल को घेरने वाला पर्वत, अर्थात ऐसा कोई किला या ऐसा कोई पर्वत जो पाताल में स्थित है या पाताल को घेरता है। सामान्य जमीन स्तर से नीचे का कोई क्षेत्र जो पाताल में बना हुआ है वह पातालकोट कहलाता है। आपको इसके बारे में सफिशिएंट जानकारी मिल गई होगी। हमें पातालकोट में जो प्रचलित कुछ क्षेत्र है उनके बारे में भी ज्ञान होना चाहिए। आपको दिखाई दे रहा होगा ये ऊंचे ऊंचे क्षेत्रों में जो नीचा निचली जमीन है उसे पाताल के नाम से जाना जा सकता है। पातालकोट में कुछ दार्शनिक स्थल हैं, उनके बारे में हमें फोकस करना है। एग्जाम में इन प्रश्नों पर पूछे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अभी पिछली जो कांस्टेबल एग्जाम हुई है उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि पातालकोट की जीवन रेखा किसे कहा जाता है। पातालकोट की जीवन रेखा दूधी नदी को कहा जाता है, आपको याद रखना है। दूधी नदी पातालकोट की जीवन रेखा कहलाती है। और यहाँ कुछ विशेष पर्यटन स्थल विकसित हुए हैं जैसे रातेल, कारेआम, चिमटीमार, दूधी गायनी नदी, राजा खो। पातालकोट की जीवन रेखा हमें पता है। राजा खो शब्द के बारे में या राजा खो स्थान के बारे में ये कथा या किंवदंती प्रचलन में है कि जब मध्यकाल के बाद अंग्रेजी शासन रहा, उस दौरान जब हम स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रहे थे तो राजा रघु नामक राजा अपने 600 सिपाहियों के साथ पातालकोट के जंगलों में या पातालकोट क्षेत्र में एक खो, खो शब्द का अर्थ होता है गहरा स्थान या गड्ढा, खो शब्द का अर्थ होता है गड्ढा, इस गड्ढे में जाकर के उन अपनी जान बचाने के लिए छिपे और कई दिनों तक यहाँ छिपे रहे। इससे इस क्षेत्र का, इस जगह का नाम राजा खो पड़ गया। राजा खो, राजा रघु के खो के रूप में भी जानी जाती है। आपको ये याद रखना है। ये शब्द विशेष रूप से याद रखें, आपको याद होना चाहिए ये कहाँ पर, कहाँ स्थित दार्शनिक स्थल है। इस जनजाति के स्वरूप पर फोकस करते हैं। भारिया द्रविडियन जनजाति की प्रजा, जनजाति के लोग या जनजाति के रूप में जाने जाते हैं। देखिए इस क्षेत्र में, दक्षिण भारतीय जो क्षेत्र में जनजाति पाई जाती है वो द्रविडियन या मुंडा परिवार की जनजाति है, आपको याद रखना है। अर्थात कोलोरियन वर्ग या मुंडा वर्ग में आने वाली द्रविड़ प्रजाति है। द्रविड़ इनकी मूल प्रजाति है जिसमें अनेक वर्ग हैं। उसमें पहला वर्ग कोलोरियन है या मुंडा है। कोलोरियन और मुंडा एक ही हैं, तो कोलोरियन और मुंडा वर्ग के हैं और द्रविड़ परिवार के हैं, द्रविड़ प्रजाति के हैं। परिवार या प्रजाति शब्द यूज किया जा सकता है। द्रविड़ प्रजाति और कोलोरियन वर्ग के संबंध रखते हैं भारिया। आपको याद रखना है जो रसेल और हीरालाल नामक समाजशास्त्री हैं, जिन्होंने एक विशेष किताब लिखी, लिखी है the tribes of centre India, central India.
इस किताब में उन्होंने ये बताया है कि भारिया जो जनजाति है वो एक विशेष जनजाति भूमिया का ही प्रतिरूप है या भूमिया जनजाति की ही दो शाखाएं भारिया और भूमिया हैं। उनका मानना है कि भारिया और भूमिया दो अलग-अलग जनजातियां नहीं, एक ही जनजाति के दो नाम हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में निवास करते हैं। ये भी याद रखना है। ये प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि रसेल और हीरालाल ने भारिया का प्रतिरूप या भारिया का पर्याय किसे कहा है? भूमिया को उन्होंने भारिया का पर्याय या प्रतिरूप या एक ही जाति के दो अंश माना है। आगे बढ़ते हैं, इनकी शारीरिक बनावट पर फोकस करते हैं। देखिए, जनजातियों की शारीरिक बनावट कुछ विशेष होती है, उनमें फोकस करना है। इस जनजाति को हमें जो मूलतः याद करना है वो कृशकाय अर्थात काले शरीर वाले, सुडौल और सुंदर इनकी स्त्रियां होती हैं। यहाँ जो पुरुष होते हैं वो मध्यम कद, छरहरा बदन और श्याम वर्णी या आंखें जिनकी छोटी छोटी हों, होंठ जिनके पतले हों, ऊपर के दांत इनके सामान्य होते हैं लेकिन नीचे के दांत इनके बहुत ज़्यादा बारीक होते हैं और यही इनकी मूल पहचान है। भारिया जनजाति की एक अगर विशेष शारीरिक पहचान की बात की जाए तो एक शब्द में कहा जा सकता है कि ऐसी जनजाति जिसके निचले दांत बहुत ज़्यादा छोटे हों वही भारिया के भारिया के रूप में जानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, इनके घर कैसे होते हैं। देखिए, एक शब्द याद रखें आप यहाँ, ढाना। आप सब जानते हैं कि भीलों के घरों को कू कहा जाता है, तो वैसे ही जो भारिया जनजाति है इनके मकानों को, इनके घरों को ढाना कहा जाता है। ढाना एक और जनजाति के घरों को कहा जाता है, कोरकू के घरों को भी ढाना ही कहा जाता है। ढाना, ढाने एक ही शब्द है। घर के आंगन में चार मोटी मोटी लकड़ियों का बना हुआ एक मड़ा होता है, ये इनकी मूल विशेषता है। आपको हर एक भारिया जनजाति के घर के आगे एक खटिया नुमा संरचना जिसमें चार स्तंभ के आधार से टिका हुआ एक संरचना मिलेगी और जिस पर आम की गुठलियां और महुआ सुखाई देते जो आपको सूखते हुए नजर आएगा। यह हर घर के सामने पाया जाता है, इसे कहा जाता है मड़ा। आप इस प्रकार भी भारिया के घरों की पहचान कर सकते हैं। तो हमने देखा कि भारिया के जो घर होते हैं वो सामान्यतः झोपड़ियों से, झोपड़ियों के समान संरचना के रूप में होते हैं, घास फूस, लकड़ी, बांस आदि से बने होते हैं। घर के आगे एक मड़ा होता है जो जो चार खंबे, चार खंभों पर या चार मोटी लकड़ियों पर टिका खटिया नुमा संरचना होता है। उस पर महुए और आम की गुठलियां हमेशा सूखती नजर आएंगी आपको। प्रत्येक गांव में आपको मेघनाथ खंभ दिखाई देगा, भीमसेन और मृतक चोरा या मृतक चोतरा दिखाई देगा। ये इनके गांव की मूल विशेषताएं हैं। ये जनजाति मूल रूप से मेघनाथ की पूजा करती है, आपको ये याद रखना है। भारिया से मेघनाथ को विशेष रूप से जोड़े। जिस प्रकार आपने कोरकू को रावण के साथ जोड़ा, उसी प्रकार मेघनाथ यहाँ पूजा पूजा के योग्य माने जाते हैं।
इनके भोजन के कुछ विशेषताओं पर फोकस करते हैं। भारिया जनजाति का मुख्य भोजन पेज है। पेज क्या होता है? पेज मोटे अनाज, सामान्यतः कोदो कुटकी, मक्का, ज्वार आदि को पीस करके उसमें गुड़ मिलाकर उसे लिक्विड रूप या उसे तरल रूप दे करके बनाया जाता है। ये पेज अत्यधिक प्रिय जनजाति है। सामान्यतः बरसात के मौसम में जब कुछ खाने को नहीं होता तो ये आम की बीजों को, बीजों की का आटा या आम की गुठलियों को आ, पीस करके आटा बनाते हैं और उसकी रोटी खाना पसंद करते हैं या खाते हैं। ये एकमात्र ऐसी पिछड़ी जनजाति है जो आम के बीजों की, बीजों का आटा उपयोग करती है रोटी के रूप में। इतनी ज़्यादा पिछड़ी जनजाति है। मिठाई के रूप में यहाँ एक वस्तु उपयोग की जाती है, एक पदार्थ उपयोग किया जाता है जो ठेठरा कहलाता है। ठेठरा भारियाओं का एकमात्र मीठा पकवान है। तीन विशेष चीज़ें याद रखें, पेज, आम की गुठलियों की रोटी और ठेठरा, ये तीनों विशेष पाए जाते हैं इस जनजाति में। इन तीनों की, ये तीनों इनकी विशेष पहचान में माने जाते हैं। इनकी पंचायती व्यवस्था कैसी होती है? गांव का मुखिया पटेल कहलाता है और परंपरागत रूप से जो पांच पंच हैं उनमें उनका ये प्रमुख होता है। गांव में सभी निर्णय लेने का काम करता है। भूमिका, भूमिका एक जादू टोना तंत्र मंत्र या जो तंत्र मंत्र विद्या है वो जानने वाला जान या भोपा होता है, जो गांव के लोगों के लोगों में रोग निवारण का काम करता है। परिहार ऐसे ही जड़ी बूटियों द्वारा रोग निवारण का काम करता है। कोटवार एक सरकारी व्यक्ति है जो सूचना देने, चौकीदारी करने आदि संबंधित कार्यों का निष्पादन गांव में करता है। इनके कृषि और काम धंधे पर फोकस करते हैं। आप सब लोग जानते हैं कि भारिया जनजाति ढाइया खेती करती है, ढाइया खेती करती है, लेकिन क्योंकि अब इन जनजातियों की इन खेती के स्वरूप पर प्रतिबंध लगा दिया है, ये भी सामान्य कृषि करने लगे, लेकिन हमें एग्जाम ओरिएंटेड रूप से याद रखना है ढाइया खेती किस जनजाति द्वारा की जाती है। ढाइया खेती भारिया जनजाति द्वारा की जाती है। और जिन लोगों के पास ज़मीन नहीं है, कृषि नहीं करते, वो वन उपज संग्रह और जड़ी बूटियों को बेच करके, वन उपज संग्रह को बेच करके अपना जीवन यापन करते हैं। एक विशेष प्रश्न जो आपको याद रखना है, देव बहरी घास से झाड़ू, ये अत्यधिक प्रचलित झाड़ू है, देव बहरी घास से बनाई जाती है। एक घास से बनने वाली विशेष झाड़ू जो केवल भारिया जनजाति में पाई जाती है और आ, इस पर ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि कुछ समय से ये आ, चर्चा का विषय भी रहा। तो देव बहरी घास जिसे अभी जीआई टैग के लिए आवेदन भी में भी आ, किया गया है, वो भारिया जनजाति या छिंदवाड़ा क्षेत्र में पाई जाने, जाने वाली एक विशेष घास है और इस जनजाति भारिया जनजाति द्वारा बनाई जाती है। इससे झाड़ू जो अत्यधिक फेमस है, आपको याद रखना है। इनके प्रमुख देवी देवताओं पर फोकस करते हैं।
भारिया स्वयं को हिंदू कहते हैं। हिंदू धर्म के जितने भी देवी देवता हैं उनका पूजन इनके द्वारा किया जाता है। विशेष रूप से आप याद रखेंगे मुठवा बाबा, मुठिया मुठवा बाबा गांव के संकट दूर करने वाले देवता हैं। गांव में एक खंबा गाड़ करके उसके पास एक चौतरा बनाया जाता है और वहाँ मुठवा देव की प्रतिमा या मुठवा देव के नाम से एक पत्थर की स्थापना करके उनकी पूजा की जाती है। मेघनाथ पूजा आप विशेष रूप से याद करेंगे, होली के अवसर पर होली जलाने के बाद ये मेघनाथ पूजा करते हैं या फागुन माह में होली, होली के अवसर पर मेघनाथ पूजा यहाँ की जाती है। बहुत ज़्यादा विशेष ध्यान दें इस पर। बूढ़ा देव या दूल्हा देव, जिस प्रकार हिंदू धर्म में भगवान शंकर की पूजा, महादेव की पूजा की जाती है, उसी प्रकार उसी उन्हीं के रूप में बूढ़ा देव या दूल्हा देव की पूजा, या बूढ़ा देव दूल्हा देव असली में शंकर देव या महादेव की ही प्रतिमा या के पूजन के रूप में ग्राम देवता के रूप में पूजे जाते हैं। दूल्हा देव घर के अंदर स्थापित एक देवता होते हैं। सामान्यतः ये भोजन या अन्न देवता के रूप में जाने जाते हैं। रसोई के स्थान पर इनकी प्रतिमा स्थापित करके इनकी पूजा की जाती है। भीमसेन देवता विशेष तौर पर याद रखें, जब किसी व्यक्ति का विवाह नहीं होता तो वो विवाह होने या अच्छी अच्छे वर वधू की इच्छा के लिए एक विशेष देवता की पूजा करता है, जिन्हें भीमसेन देवता कहते हैं। भीमसेन देवता विवाह का वरदान देने वाले देवता के रूप में इस जनजाति द्वारा पूजे जाते हैं। आगे हम भारिया जनजाति के पर्व और त्योहार पर फोकस करते हैं। देखिए, भारिया जनजाति के लोग सामान्यतः वही पर्व और त्योहार मनाते हैं जो सामान्यतः हिंदुओं द्वारा मनाए जाते हैं। दो विशेष त्योहार हैं, एक बिदरी और एक नवाखानी। हम ये दोनों पे फोकस कर लेते हैं। जो बिदरी शब्द है ये मूलतः बादल शब्द या बादल की पूजा के लिए उपयोग किया जाता है। जहां हम बादल की पूजा करने की बात करते हैं वहां बिदरी शब्द उपयोग होता है। तो बिदरी शब्द का शाब्दिक अर्थ से ही समझ में आ गया होगा कि जब भारिया जनजाति के लोग फसल बोने के लिए जाते हैं, किसी फसल को खेत में लगाने जाते हैं, बोने के लिए जाते हैं, तो उससे पहले बादलों की पूजा करते हैं, बीजों की पूजा करते हैं कि हे भगवान, हमारी जो फसल है ये उसी रूप में पैदा हो जिस रूप में हमें संपन्नता प्रदान कर सके। आप यहाँ दिखाई दे रहे होंगे खेतों के पास या खेत के पास में ही एक किसान कुछ चावल के दानों की पूजा करते दिखाई दे रहा है। ऐसे ही जब फसल पक जाती है तो नवाखानी उत्सव मनाया जाता है। नवाखानी क्या होता है समझते हैं। देखो, जब फसल खेतों में पक जाती है, इस रूप में फसल खेत से काटी जा रही है, जब फसल अपने घर पे आने वाली है तो फसल भगवान को धन्यवाद करने के लिए फिर से एक उत्सव मनाते हैं, या किसानों द्वारा ये उत्सव त्योहार विशेष रूप से मनाया जाता है।
इसमें क्या किया जाता है? इसमें मूलतः वो जो फसल घर में पककर आई है उसे पहले खुद ग्रहण ना करते हुए अच्छे अच्छे पकवान बनाकर भगवान को खिलाए जाते हैं, उसका भोग लगाया जाता है, उत्सव के रूप में मनाया जाता है, नए नए भोजन, नए नए वस्त्र पहने जाते हैं। तो इस प्रकार का के दो मूल उत्सव जो है भारिया जनजाति मनाती है और प्रकृति से पूरी तरह जुड़े हुए हैं दोनों के दोनों उत्सव। एक फसल बोने के पहले और एक फसल कट जाने के बाद मनाया जाने वाला उत्सव है, को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगले हम भारिया जनजाति में विवाह की बात करते हैं। तो विवाह के प्रकार देखने से पहले हम कुछ विवाह की बातें देख लेते हैं। देखो, विवाह के अवसर पर एक विशेष नृत्य किया जाता है जिसे मिदुआ नृत्य कहते हैं। आपको याद रखना है, इसको कनेक्ट कर लीजिए, मिदुआ भारिया। देखो, अगर किसी व्यक्ति को भार लगता है या भारी लगती है कोई सी चीज, तो वो बोलता है कि मैं दूंगा, अपना भार मैं किसी और को दूंगा, मैं दूंगा, मैं दूंगा। और भारी नहीं लगते तो वो बोलता है मैं नहीं दूंगा। तो मेदुआ, मेदुआ, मैं दूंगा, ऐसे करके आप इसको भारिया से जोड़ लीजिए। अगला पॉइंट याद रखना है कि ये सगोत्री विवाह नहीं करते हैं। इनमें एक ही गोत्र में हिंदू धर्म के समान विवाह का प्रतिषेध है, वो विवाह करना पसंद नहीं करते हैं। मामा फूफा के लड़के लड़कियों में विवाह सर्वोत्तम माना जाता है। आपको याद रखना है, यहाँ जो दूध लोटावा की परंपरा है, जनरल, जनरली जो सभी जनजातियों में प्रचलन में है कि मामा फूफा के लड़के लड़कियों में विवाह नहीं करते हैं। भारियाओं में एक विशेष परंपरा प्रचलन में है, यहाँ ससुर को मामा कहकर पुकारा जाता है। यहाँ ससुर को मामा कहना ज़्यादा उचित माना जाता है। ससुर को मामा कहेंगे तो ऐसा मा-, माना जाता है कि ये सम्मानपूर्वक रूप से या सम्मान के रूप में उन्हें प्रेजेंट किया जा रहा है, बोला जा रहा है। जैसे सभी जनजातियों में वधु मूल्य प्रचलन में है, तो जिस प्रकार वधु मूल्य प्रचलन में है, इस जनजाति भारिया में भी वधु मूल्य प्रचलन में है, लेकिन वधु मूल्य भारिया जनजाति में बहुत ज़्यादा, अ, मांग के रूप में नहीं होता है। ऐसा मांगा नहीं जाता है कि हमें इतने पैसे देने पड़ेंगे। जैसे भीलों में जनरली दापा परंपरा हमने पढ़ा कि भीलों में जो दापा होता है वो भी दहेज का या वधु मूल्य का स्वरूप है, लेकिन वहाँ पैसे ज़्यादा मांगे जाते हैं। इस भारिया जनजाति में सामान्यतः एक नेग के रूप में जो सामान्य है छः रुपये, बारह रुपये या इसी प्रकार का कुछ इक्कीस रुपये, एक छोटा सा अमाउंट, छोटी सी राशि वधु मूल्य के रूप में देनी होती है, जो केवल एक परंपरा का हिस्सा है, कंपलसरी नहीं है। खैर, आधुनिकता के संपर्क में आ, आ जाने या उपभोक्तावादी संस्कृति हो जाने से कहीं-कहीं इसके कुछ उदाहरण देखने को मिलते हैं, विकृतियां देखने को मिलती हैं, लेकिन फिर भी भारिया जनजाति में इनका प्रचलन नहीं के बराबर है। आगे बढ़ते हैं, इनके विवाह की पद्धतियां या प्रकार पर फोकस करते हैं। भारिया जनजाति में चार पद्धतियां या चार प्रकार के मूलतः विवाह होते हैं। कुछ और विवाह भी हैं जो अन्य जनजातियों के संपर्क में आ जाने से यहाँ प्रचलन में आ गए हैं।
क्या विवाह है? सबसे पहला है मंगनी विवाह। देखिए, मंगनी विवाह का अर्थ है, एक बहुत स्पष्ट शब्दों में आप समझें, जब हम दो परिवार आपस में मिल करके पहले संबंध जोड़ते हैं, सगाई करते हैं, उसके बाद दोनों एक दूसरे की राजी मर्जी से, जिसमें परिवार में लड़के लड़की भी राजी हो, उनके परिवारजन भी शामिल हो, इस प्रकार से एक परिवार का दूसरे परिवार के साथ संबंध जोड़ने के लिए जो विवाह होता है वो मंगनी विवाह के रूप में जाना जाता है। ये पूर्व निर्धारित होता है। पूर्व निर्धारित माने दोनों ने एक दूसरे को पसंद किया है, विवाह की तारीखें पूर्व से निर्धारित है, सभी रिश्तेदारों को बुलाया जाता है, इस प्रकार का विवाह मंगनी विवाह होता है। अगला विवाह है लमसेना विवाह। लमसेना विवाह क्या होता है? देखिए, लमसेना शब्द का जनजातियों में अर्थ होता है या लमसेना शब्द का अर्थ होता है दामाद, दामाद से लिया जाता है इस शब्द का अर्थ। तो लमसेना विवाह दामाद विवाह है। यहाँ असली में कोई विवाह नहीं हो रहा है। जो लड़का लड़की द्वारा या लड़की के घर वालों द्वारा पसंद किया गया है उसे घर जमाई बनकर अपने ससुराल में कुछ समय के लिए रहना पड़ता है और वो उस समय में अपने सास ससुर की सेवा करता है, जंगल से लकड़ियां काट कर लाता है, उनकी खेती में हाथ बटाता है, उनके घर के काम करता है। और ये मान लिया जाता है कि ये जो व्यक्ति सेवा कर रहा है ये वधु मूल्य चुकाने के लिए ऐसा कर रहा है। अगर वो लड़का लमसेना सफल हो जाता है, लमसेना उस लड़की के साथ रह करके उसे गर्भवती कर देता है, तो इसे लमसेना सफल हुए कह, कहेंगे। क्या कहा जाता है? लमसेना सफल होवे। तो अगर लमसेना सफल होवे होता है तो इन दोनों की शादी एक साल बाद या दो साल बाद एक निश्चित अवधि के बाद कर दी जाती है। फिर वो जो विवाह होगा वो बाद में जो परंपराएं शादी के लिए मंगनी विवाह में की गई थी वही रस्में निभाई जाएंगी, वही परंपराएं प्रचलन में रहेंगी। लेकिन लमसेना विवाह में दामाद जो है वो पहले रह लेता है अपने ससुराल में, उसको एक प्रकार से टेस्ट ड्राइव के रूप में यूज किया जाता है, ये चेक किया जाता है कि लड़का उचित व्यवहार का है कि नहीं, इसकी शारीरिक विकृति तो नहीं है। इस प्रकार सारी चीजें चेक करने के बाद जो विवाह होता है उसे लमसेना विवाह होते कहते हैं। और इसमें जो दामाद होता है वो घर जमाई बन करके ससुराल में रहता है। राजी बाजी विवाह। राजी बाजी विवाह क्या होता है? देखो, राजी बाजी शब्द से ही समझ आ रहा होगा, राजी मर्जी से किया गया। तो जब लड़की और लड़के के घर वालों की मर्जी ना हो, उनको परंपरागत रूप से सब चीजें बताई ना जाए, लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करते हो और वो भाग करके शादी कर लें, तो उसे कहेंगे राजी बाजी विवाह। तो राजी बाजी विवाह बड़ा आसान है। विधवा विवाह आप सब जानते हैं, जनजातियां विधवा विवाह पर अत्यधिक फोकस करती हैं। विधवा विवाह, यहाँ किसी भी महिला को विधवा रहने का अधिकार नहीं है, उसे पूरी तरह शादी करने का या विधवा होने के बाद शादी करने का पूर्ण स्वतंत्रता दिया जाता है। सामान्यतः परंपराओं के अनुसार अपने देवर से ही विवाह करती है, लेकिन अगर वो विवाह ना करना चाहे अपने देवर से तो कोई प्रतिबंध नहीं है, जबरदस्ती नहीं है, वो अपनी मर्जी के किसी भी इंसान से विवाह कर सकती है।
आगे बढ़ते हैं। जनजातियों में विवाह आजकल नहीं पूछे जाते हैं, आजकल पूछा जाता है उससे आगे की प्रोसेस, उनमें उपयोग की जाने वाली परंपराएं, हम उन पर फोकस करते हैं। सबसे पहली, जब मंगनी विवाह होता है तो मंगनी विवाह के दौरान जो पहली परंपरा की जाती है वो है घर झड़ाई। अब ये क्या होता है घर झड़ाई? ये विशेष परंपरा है जो भारिया जनजाति में की जाती है। घर झड़ाई में होता क्या है? देखिए, घर झड़ाई में होता यह है, यहाँ सामान्यतः या इन जनजातियों में सामान्यतः जो सगाई के लिए बातें चलती है, शुरू होती है, वार्ताओं का दौर शुरू होता है, तो उसमें लड़के वाले ही लड़की को देखने जाते हैं, लड़की वाले कभी लड़की को देखने नहीं जाते हैं, या लड़की को थोड़ा महत्व अधिक दिया जाता है। तो लड़के वाले जब लड़की के घर देखने जाते हैं तो देखने जाने के समय ऐसा सामान्यतः होता है कि वो घर पे जाकर के घर के अंदर प्रवेश नहीं करते हैं, वो घर के बाहर वरामदे में जाकर के बैठ जाते हैं। और घर के बाहर वरामदे में जाकर के जब वो बैठेंगे तो घर से अगर उन्हें पानी के लिए पूछ लिया जाए, मतलब घर वालों के द्वारा अगर उन्हें पानी सर्व कर दिया जाए, तो मान लिया जाता है कि वे इस रिश्ते की बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं। अगर उनके द्वारा पानी पूछ लिया जाता है, पानी के लिए पूछा जाता है, इवन जनजाति में ये परंपरा है कि यदि कोई लड़का देखने के लिए लड़की वा, लड़के वाले लड़की के घर देखने वाले आए हैं और लड़की वालों को ये रिश्ता करना ही नहीं है, नहीं मंजूर है, तो भले ही वो मार्च की भर दोपहरी में घर पे आकर बैठे हों, उन्हें पानी नहीं पिलाया जाता है। भले ही भले ही वे शाम तक इंतजार करते रहें, उन्हें पानी बिल्कुल नहीं पिलाया जाएगा, क्योंकि पानी पिलाना एक इंडिकेशन है, एक निर्देश है कि आपने इस रिश्ते को स्वीकार कर लिया है, इसको आपने मंजूरी दी हुई है। तो घर झड़ाई में ये जब रिश्ते के लिए पानी पिला दिया जाता है और उसके बाद दोनों संबंधी आपस में रिश्ते की बात करते हैं, तो इस परंपरा को कहते हैं घर झड़ाई प्रथा। याद रखेंगे घर झड़ाई प्रथा क्या होती है। अगर मान लीजिए कि दोनों रिश्तेदारों को या दोनों पक्षों को एक दूसरे के तौर तरीके बातें समझ आ जाती है और परस्पर मिलान हो जाता है विचारों का, तो ऐसी स्थिति में फिर दूसरी विशेष, दूसरा जो विशेष बात है वो मधु मूल्य होता है या वधु मूल्य का निर्धारण होता है। तो वधु मूल्य का निर्धारण, शादी की तारीखों का निर्धारण, ऐसा करने की जो दूसरी दूसरी परंपरा है वो चिन्हारी कहलाती है। याद रखना है दो विशेष परंपराएं, घर चढ़ाई हमने देखी, चिन्हारी हमने देखी। अब शादी होने वाली है तो शादी होने के लिए बारात जाएगी और बारात जाने के समय या बारात जब जाती है तो एक विशेष परंपरा यहाँ की जाती है, वो होती है दुल्हन ढूंढाई प्रथा। ये क्या होती है? देखिए, जब किसी दूल्हे की बारात बारात लेकर के जब कोई दूल्हा किसी गांव में जाता है तो उसकी दुल्हन गांव के ही किसी घर में जाकर के छुप जाती है।
घर के घर जो वास्तव में उसका नहीं है वो किसी अन्य व्यक्ति के घर जाकर के छुप जाती है। अब दूल्हे और उसके जो सगे संबंधी, उसके जो आ, कुछ साथी हैं, उनको मिल करके इस दुल्हन को ढूंढना होगा। अगर दुल्हन को वो नहीं ढूंढ पाए तो शादी नहीं होगी। दुल्हन ढूंढना अनिवार्य है। दूल्हा और उसके कुछ साथी यहाँ दुल्हन को ढूंढते हैं और जब दुल्हन मिल जाती है तो फिर उसके साथ सात फेरे किए जाते हैं। जब तक दुल्हन नहीं मिलेगी सात फेरे की परंपरा नहीं होगी। और अगर दुल्हन, दुल्हा दुल्हन को ढूंढने में असफल होता है तो फिर ये विवाह नहीं होगा, ये परंपरा है। और इसी को कहते हैं दुल्हन ढूंढाई परंपरा या दुल्हन ढुलाई प्रथा। आगे बढ़ते हैं, इसी का एक अगला चरण होता है वाता छुड़ाना। मान लीजिए कि दुल्हन को ढूंढ लिया गया है और दुल्हन मिल भी गई है, अब सात फेरे हो गए हैं। सात फेरे हो जाने के बाद दुल्हन की विदाई का समय आता है। तो अब दुल्हन जो है वो घर के आंगन में गड़े हुए एक लकड़ी के खंबे, लकड़ी के एक स्तंभ को पकड़ करके स्तंभ को कस कर पकड़ लेती है और उसे अपने एक हाथ से कस कर पकड़ लेती है। अगर लड़का उसके हाथ से इस खंबे को छुड़ाने में असफल रहा तो दुल्हन विदा नहीं होगी, दूल्हे को लड़की के साथ ससुराल में रहना पड़ेगा। इसे कहते हैं वाता छुड़ाना। यहाँ वाता शब्द उपयोग किया जाता जा रहा है लकड़ी के खंबे के लिए। तो जब लकड़ी के खंबे को दुल्हन ने कस कर पकड़ रखा हो, दुल्हा दूल्हे को अपनी ताकत का परिचय देकर के उसे उस लकड़ी के डंडे से छुड़ाना होगा। इसे हम कहेंगे वाता छुड़ाना। वाता छुड़ाने की परंपरा बहुत विशेष है। अगर वाता नहीं छुड़ा पाता है तो लड़के को दामाद बन करके अपने ससुराल में या घर जमाई बन करके अपने ससुराल में रहना होगा। आगे बढ़ते हैं। जैसे हमने देखा कि भारियाओं में विवाह के लिए कुछ विशेष परंपराएं प्रचलन में है, वैसे ही हम देखें कि भारियाओं में मृत्यु संस्कार की भी कुछ विशेष परंपराएं प्रचलन में है और वो क्या है उन्हें समझते हैं। देखिए, सामान्यतः जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसे दफना दिया जाता है या जला दिया जाता है। दल जलाने के लिए चार लोग इकट्ठा होते हैं, परिवार को बुलाया जाता है, रिश्तेदारों को बुलाया जाता है, शमशान तक सब लोग जाते हैं, उसे कंधे पर उठा करके चार लोग शव को उठा कर ले जाते हैं। ये सब परंपराएं सामान्य हैं, लेकिन भारियाओं में विशेष रूप से याद रखना है कि शव को जलाने की परंपरा नहीं है, शव को दफनाने की परंपरा या दफनाने की प्रोसेस को का पालन किया जाता है। ये शव को सामान्यतः दफनाते हैं और दफनाने के समय कुछ विशेष रीतियां, कुछ विशेष रीति रिवाजों का पालन किया जाता है, वो हम देखते हैं वो क्या होता है। सबसे पहला होता है पारी समझान की क्रिया। देखिए, जब किसी व्यक्ति के शव को जमीन में दफना दिया जाता है, ये किसी शव को दफना दिया गया है जमीन में, तो जब किसी शव को जमीन में दफना दिया जाता है तो दो पक्ष, एक दूल्हे का भाई पक्ष और दूल्हे के मामा पक्ष, ये दोनों उसके एक मामा पक्ष उसके पाँव की ओर और दूल्हे का भाई पक्ष उसके सिर की ओर खड़े रहते हैं।
जिन औजारों से इस व्यक्ति को दफनाया गया है, गेती, फावड़ा, संबल और जो भी जनजातीय हथियार हों, उन हथियारों को एक पक्ष एक इधर से इधर फेंकता है, दूसरा पक्ष फिर उनको इधर से इधर फेंकता है। इस प्रकार पाँच बार इन हथियारों को उस लाश या उस शव के ऊपर से फेंका जाता है। शव के ऊपर से पाँच बार इन हथियारों को फेंकने की एक परंपरा है, जिसे हम कहते हैं पारी समझान की क्रिया। यह आपको याद रखना है। इसके बाद होती है कांटा नगना की क्रिया। कांटा नगना की क्रिया क्या होती है समझ, समझते हैं। देखिए, भारिया जनजाति के लोग अत्यधिक परंपरावादी हैं। जब भी किसी व्यक्ति को दफना दिया जाता है तो पारी समझान के बाद बोर के जो पेड़ होते हैं उससे कुछ कांटे तोड़े जाते हैं, उसकी कुछ टहनियाँ, कुछ डालें तोड़ी जाती हैं और उस शव के ऊपर या जिसे जहाँ दफनाया गया है उस दफनाए हुए स्थान के ऊपर वो बोर के जो कांटे हैं उन्हें रख दिया जाता है और उसके एक कोने पर एक पत्थर के ऊपर भी कुछ कांटे रख दिए जाते हैं। उस पत्थर के ऊपर से जो शव यात्रा में गए हुए हैं वो सभी व्यक्ति उल्टी तरफ चल करके निकलते हैं या उन कांटों के ऊपर पैर पैर रखते हुए आगे बढ़ते हैं। सामान्यतः कांटे चुभने के, चुभने का प्रतीक होती हैं और भारिया जनजाति में परंपरा है कि इस कांटे जैसी मौत को भी हमने स्वीकार कर लिया, इसको हम पार करके जा रहे हैं। इस बात के प्रतीक के रूप में ये परंपरा इस जनजाति में की जाती है। तो आपको याद रखना है पारी समझान की क्रिया क्या होती है। ये जो जिन हथियारों से उसे दफनाया गया उनको एक एक पक्ष से दूसरे पक्ष की ओर फेंकना और कांटा नगना की परंपरा याद रखेंगे आप, इस भारिया जनजाति में विशेष रूप से की जाती है। जब कोई व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो पहले दिन ये सब संस्कार किए जाते हैं, दूसरे दिन विशेष रूप से उसका शोक मनाया जाता है, तीसरे दिन उसका शोक मनाया जाता है। तीन दिनों का शोक मनाने के बाद चौथे दिन एक विशेष परंपरा और भारिया जनजाति में की जाती है जो विधवा विवाह से संबंधित है। भारियाओं का मानना है कि किसी भी महिला को विधवा नहीं रहने देना चाहिए। चौथे दिन यहाँ एक परंपरा होती है चूड़ी पहनाने की क्रिया या चूड़ी पहनाने की परंपरा, यह आपको याद रखनी है। इस महिला का जिसका कि पति अभी मरा है उस महिला को घर के बाहर खड़ा किया जाता है। यदि उसका कोई देवर, भले ही वो पंद्रह साल का हो, बीस साल का हो, पच्चीस साल का हो, उसके देवर को उसके सामने खड़ा किया जाता है। घर में जो उपलब्ध दो बर्तन होते हैं, लोटे नुमा जो बर्तन हैं, उनको लेकर के दोनों के सर पर पानी डाला जाता है। इसके बाद जो देवर है वो लाल रंग की चूड़ियां अपनी भाभी को पहनाता है। ये महिला जो अभी तक उसकी भाभी हुआ करती थी, ये चूड़ी पहनते ही इस देवर की पत्नी हो जाएगी, अर्थात ये महिला की शादी कर दी जाएगी। ये आपको याद रखना है। इस महिला की अब शादी हो जानी है, तो ये जो शादी करने के लिए या विधवा विवाह करने के लिए जो परंपरा है, इसे चूड़ी पहनाने की प्रथा कहते हैं या चूड़ी पहना करके विवाह करने की परंपरा आ, कहा जाता है। आपको ये याद रखना है।
ये विधवा विवाह का स्वरूप है। अब यहाँ जबरदस्ती नहीं है, यदि वह विधवा अपने देवर के साथ विवाह ना करना चाहे तो वो बोल सकती है सबके सामने कि वो चूड़ी ना पहने, और अगर वो चूड़ी ना पहनी पहनती है तो उसे किसी और व्यक्ति के हाथ से चूड़ी पहनने का अधिकार है, वो अपनी पसंद के किसी व्यक्ति से विवाह कर सकती है, कोई ज़बरदस्ती नहीं होती है। तो हमने समझा पारी समझान क्या होता है, कांटा नगना क्या होता है, चूड़ी पहनाना क्या होता है, गामी रोटी। देखिए जिस प्रकार सामान्यतः हिंदू धर्म में तेहरवी की जाती है, तेहरवी माने उसका नुक्ता किया जाता है, उसकी नुक्ता चीनी किया जाता है, उसी प्रकार जनजातियों में सामान्यतः तीन दिन बाद या एक माह बाद या एक साल बाद या लगभग दस वर्षों के ड्यूरेशन के अंदर अंदर एक बार उस व्यक्ति का मृत्यु भोज दिया जाता है, जिसे इन जनजातियों में गामा रोटी के नाम से जाना जाता है। भारिया जनजाति उसे गामा रोटी कहती है। गामा रोटी, गामी रोटी सब एक ही शब्द हैं, आपको याद रखना है। तो हमने मृत्यु संस्कार से रिलेटेड क्या-क्या बातें हैं वो समझी, आपको ये बहुत अच्छे से याद रखनी है, एग्जाम में पूछने जैसी बातें हैं। कला परंपराओं पर फोकस करते हैं। दो प्रकार की विशेष कला परंपरा आपको याद रखनी है। एक होता है रिलीफ वर्क। रिलीफ वर्क क्या होता है? गांव में जो उपलब्ध रंग होते हैं, जो विभिन्न आकृति के, कलाकृति के रंग होते हैं, उनसे घर की दीवारों पर बेढंगे चित्र बनाना, जो आपको आपको पसंद की चीजें हैं, बकरी, घास, पत्तियां, आपको जो कोई विशेष पैटर्न नहीं है कि किसी एक निश्चित पैटर्न को फॉलो किया जाएगा, देहाती रंगों से देहाती प्रकार के चित्र बना देना, ये कहलाता है रिलीफ वर्क। भारिया जनजाति में पाया जाता है। विवाह या अन्य अवसरों पर लकड़ी की एक विशेष आकृति या कलाकृति इन जनजातियों में बनाई जाती है, जिसे मगरोहन कहा जाता है। आपको याद रखना है, मगरोहन जो है, मगरोहन विवाह में उपयोग होने वाला एक विशेष लकड़ी का बना हुआ, लकड़ी का बना हुआ मंडप नुमा या मंदिर नुमा, मंडप या मंदिर नुमा आकृति होती है। कुछ लोग इसमें घोड़े पर दूल्हे को बिठाने की आकृति का बन, बनाते हैं, कुछ लोग इसे मंदिर नुमा संरचना देते हैं, कुछ लोग इसे मंडप नुमा या चार कोने वाली आकृति देते हैं। अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग परंपराएं हैं, लेकिन मूलतः लकड़ी की बनाए जाने वाली एक विशेष कलाकृति भारियाओं में प्रचलन में है, जिसे मगरोहन कहा जाता है। आपको ये याद रखना है। आपको एक चित्र में भी लकड़ी के बने हुए एक व्यक्ति को दूल्हे के वेश में दिखाया गया है। आगे बढ़ते हैं। इनमें गूदना अत्यधिक प्रिय होता है। देखिए हर एक जनजाति को गूदना अत्यधिक प्रिय है। गूदने में कुछ विशेष शब्द हमें याद रखना है। एक शब्द होता है चूल्हा। देखिए वर्तमान में ये जो हम टेटूज बनवाते हैं, ये वास्तव में जनजातियों की गुदना परंपरा से ही विकसित आधुनिक तकनीक या आधुनिक स्वरूप है। चूल्हा क्या होता है? चूल्हा एक चिन्ह होता है।
चूल्हा सामान्यतः हमारे घरों में जो रसोई में उपयोग होता है उसे चूल्हा कहते हैं, जिस पर खाना बनाया जाता है। जनजातियों में चूल्हा शब्द कुछ और है। जनजातियों में ऐसे ड आकृति के नीचे क लिख कर के ऐसे दो भौहों के बीच इस स्थान पर इस प्रकार की आकृति बनाई जाती है जिसे चूल्हा कहते हैं। मस्तक पर भौहों के बीच ओम आकार ये गुदवाया जाता है जिसे चूल्हा कहते हैं। वो वास्तव में ओम आकार नहीं होता है, वो वास्तव में ड के अंदर क की आकृति लिए हुए एक आकृति होती है जिसे चूल्हा कहा जाता है। पातालकोट में जो गोदने की परंपरा है वो बहुत ज़्यादा अत्यधिक विकसित स्वरूप में है। हर एक महिला अपने पूरे शरीर पर गुदवाना परंपरा का पालन करती है, गुदवाती है। ओझा महिलाएँ जो हैं वो भारिया के लिए या ओझा नामक जो जाति की महिलाएँ हैं, वो ओझा जाति की जो महिलाएँ हैं वो भारिया जनजाति के लिए गोदने का काम करती हैं। आपको याद रखना है, जैसे ही हमने देखा था कि बेगा जनजाति के लिए बदनिक नामक जनजाति या बेगा जनजाति और गोंड के लिए बदनिक नामक जनजाति जो है वो गोदने का काम करती है। फिर भारियाओं के लिए एक विशेष जनजाति ओझा जो है या ओझा जाति के जो लोग हैं वो गोदने का काम करते हैं। आपको ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, इनके कुछ नृत्यों पर विशेष फोकस करते हैं। इनके कुछ नृत्य हैं, भड़म नृत्य, एक सेतम नृत्य है। सामान्यतः दोनों एक साथ ही किए जाते हैं। एग्जाम में इसको अभी तक इस रूप में पूछा गया है कि भड़म नृत्य है और चार ऑप्शन होते हैं, पुरुष प्रधान, महिला प्रधान, संयुक्त रूप से या बच्चों द्वारा। यहाँ आपको विशेष याद रखना है, भड़म नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाता है और सेतम नृत्य महिलाओं द्वारा किया जाता है, ये याद रखेंगे। खैर इनमें एक एक महिला पुरुष शामिल हो सकते हैं। जैसे सेतम नृत्य में एक ढोल लेकर के पुरुष बीच में खड़ा होता है और उसके आसपास महिलाएँ एक घेरा बना करके नाचती हैं। ये सेतम नृत्य है जिसमें एक पुरुष ढोल बजाता है और आसपास महिलाएँ नाचती हैं। भड़म नृत्य में हाथ में डंडा या हाथ में कोई और आ, आ, कोई वस्तु लेकर के आ, पुरुष एक घेरा बनाते हैं और पुरुष उस घेरे में आपस में नाचते हैं, या इसमें सामान्यतः 20 से 60 पुरुष तक शामिल होते हैं। एक बहुत बड़ा संयुक्त रूप से किया जाने वाला सामूहिक नृत्य है। इसे बहुत उप सारे उपनामों से भी जाना जाता है। इसे कहीं कहीं पर भगम नृत्य कहा जाता है, कहीं कहीं भड़न नृत्य कहा जाता है, कहीं गुन्नू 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 नृत्य कहा जाता है। तो ऐसे उपनाम आपको याद रखने हैं। तो भड़म नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाने वाला सामूहिक नृत्य है और सेतम नृत्य महिलाओं द्वारा किया जाने वाला एक सामूहिक नृत्य है, ये याद रखना है आपको। और आगे बढ़ते हैं, इनकी बोली पर फोकस करते हैं।
भारिया जनजाति भरनोती या भटियारी नामक बोली का बोली बोलती है। भारिया जनजाति भरनोती या भटियारी, इसे दोनों ही शब्दों से उच्चारित किया जाता है, भटियारी, इन दोनों नामों से नामों वाली बोली का उच्चारण करते हैं। और ये जो भटियारी या भरनोती बोली है ये द्रविडियन परिवार की, द्रविड़ परिवार की भाषाओं या द्रविड़ मुंडा परिवार की भाषाओं की एक एक बोली है, आपको याद रखना है। इनकी जो मूल बोली है वो आ, हिंदी और अन्य बघेली बुंदेली भाषाओं के मिश्रण से बनी हुई है, आपको याद रखना है। इनकी भाषा में बघेली बुंदेली के शब्द भी होते हैं। आगे बढ़ते हैं, युवा गृह। इस जनजाति में एक विशेष परंपरा युवा गृह की है। देखिए, सामान्यतः अधिक अनेक जनजातियों में युवा गृह की परंपरा पाई जाती है, लेकिन भारियाओं में युवा गृह को रंगबंग कहा जाता है। रंगबंग क्या होता है? रंगबंग भारिया जनजाति में प्रचलित एक युवा गृह है और ये युवा गृह के या रंगबंग नामक जो परंपरा है वो केवल भारियाओं में पाई जाती है। ये क्या है? देखिए, जैसे वर्तमान में लिव इन रिलेशनशिप नामक, लिव इन रिलेशन नामक एक परंपरा को स्वीकृति दी गई है, उसी प्रकार जनजातियों में भी शादी से पूर्व लड़के और लड़की साथ में रह करके एक दूसरे के, के बारे में समझ विकसित करें, एक दूसरे के साथ शारीरिक संबंध बनाएं, एक दूसरे के साथ आपसी व्यवहार को सीख लें। तो इस प्रकार लड़के या लड़की को इस प्रकार के व्यवहार को सिखाने के लिए जो व्यवस्था इन जनजातियों में बनाई गई उसे रंगबंग कहते हैं। याद रखिएगा, रंगबंग एक युवा गृह होता है जहां लड़का और लड़की साथ में रहते हैं और बिना संबंधों के रहते हैं, अर्थात उनका कोई विवाह नहीं होता, फिर भी लड़का लड़की साथ में रहते हैं। सामान्यतः लिव इन रिलेशनशिप का ही एक स्वरूप है। इस प्रकार जब लड़का लड़की साथ में रहते हैं तो उसे रंगबंग युवा गृह कहा जाता है। युवा गृह एक सामान्य उदाहरण है, उसी का स्वरूप जो भारियाओं में प्रचलन में है उसे रंगबंग कहा जाता है। हमने भारिया जनजाति के बारे में अनेक विशेषताएं पढ़ी, कुछ और छोटी छोटी सी बातें देख लेते हैं। इनके सामाजिक संगठन में एक पटेल नामक व्यक्ति होता है। पटेल क्या करता है? पटेल तोजी नाम की या तोजी या जो जमीन का भूमि शुल्क है उसे वसूलने का काम करता है। सामान्यतः गांव का प्रमुख होता है। पातालकोट में एक विशेष पर विशेष बीमारी भी प्रचलन में है। पातालकोट क्योंकि जमीन के नीचे का स्थान है, ये जमीन के नीचे के स्थल को पातालकोट कहा जा रहा है। तो इस पातालकोट में आयोडीन की कमी के कारण निवासियों में सामान्यतः घेंघा रोग पाया जाता है। जैसे कि शहरिया जनजाति में जो तंबाकू के सेवन या आ, कम पोषण के कारण कुपोषण की बीमारी है, वैसे ही पातालकोट के भारियाओं के में आयोडीन की कमी से घेंघा रोग सामान्यतः देखा जाता है। स्त्रियां एक लाल रंग की साड़ी पहनती है जिसे सैदरी साड़ी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है।
युवतियां एक विशेष वस्त्र पहनती है जिसे साया कहा जाता है। तो ये जनजाति में प्रचलित एक विशेष प्रकार का आभूषण है। मैं सामान्यतः आभूषण पर जाऊंगा नहीं, लेकिन इसमें विशेषता यह है कि ये जो साड़ी होती है ये एक विशेष कलर की या विशेष रंग की होती है। सेदरी साड़ी लाल रंग से ही बनाई जाती है और विशेषतः इस जनजाति में पहनी जाती है। जो लड़कियां होती हैं वो जो कपड़े पहनती हैं या जो विशेष वस्त्र आभूषण पहनती हैं उन्हें साया कहते हैं। आपको ये भी याद रखना है। हमने भारिया जनजाति की सभी मूल विशेषताओं पर फोकस किया। इनकी कुछ परंपराएं, कुछ संस्कृतियों पर और अभी फोकस करना बाकी है, वो हम इन परंपराओं और संस्कृति वाले वीडियो में शेयर करेंगे। इस जनजाति की सभी विशेषताओं को आप अच्छे से याद कर लें, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और जनजातियों से ज़्यादातर अधिकतर प्रश्न पूछे जाने की उम्मीद इन भी पिछड़ी जनजातियों से ज़्यादा है। जो हमारे मध्य प्रदेश की तीन पिछड़ी जनजातियां बेगा, भारिया, सहरिया, इनको आप बहुत अच्छे से याद करेंगे। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी को विशेष रूप से धन्यवाद और इसी प्रकार से वीडियोस प्राप्त करने के लिए और हमारे साथ पढ़ाई अपनी स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। विशेष रूप से धन्यवाद।